Shri shivaay namastubhyam। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आप ही के यूट्यूब चैनल शिवसार में। आज हम उस चीज़ के बारे में बात करेंगे जो हमारे जीवन में एक महत्व रखती है, लेकिन हम उसे अपनी ही दिनचर्या से निकाल देते हैं। हर वक्त सोने जाते हैं, सोकर वापस उठ जाते हैं। और आप श्रोताओं में से कई लोगों को कई लोगों को ये ध्यान आता होगा कि वो अपने बिस्तर पर तो जा रहे हैं, लेकिन नींद उन्हें आ नहीं रही। वो हमेशा लेट जाते हैं और अपने ही जीवन के किसी तीसरे विश्व में पहुंच जाते हैं, जहां वो चिंताएं, व्यथाएं, दिन में क्या हुआ, क्या होगा, आगे वाला कल कैसा होगा, पीछे वाला कल कैसा गुजरा, यही सोचते रहते हैं। लेकिन उन्हें नींद नहीं आती। वो इसी चिंताओं के भंवर में गोते लगाते लगाते अपने सोने के दो तीन घंटों के बाद चिंता की व्यथा में सोते हैं। तो क्या ये अवश्य ज़रूरी है? हमारी नींद दर्शाती है कि हमारा जीवन क्या करने वाला है। हमें सोते वक्त आराम से शांत जीवन के साथ सोना चाहिए, पर व्यथा यही है कि हम ऐसा कर नहीं पाते। तो इसका उपाय क्या है? सभी चिंताओं को दूर कर दो। सोते समय ये बात हमेशा गांठ बांध लो कि मेरे जीवन में जो हो रहा है शिव कृपा से हो रहा है, और आगे भी जो होने वाला है शिव कृपा से ही होने वाला है। इसलिए मैं चिंता क्यों करूं? मैं तो शिव का दास हूँ, मेरे साथ जो होगा शिव जी जो करना चाहेंगे करेंगे, और मेरे जीवन में मुझसे ज़्यादा मेरी चिंता तो शिव जी को है। तो मेरे जीवन में अगर कोई दुख भी आ रहा है तो वो दुख नहीं है, वो शिव जी का आशीर्वाद है। ये समझ के आप आराम से सो जाओ, क्योंकि आप शिव के दास हो। आप पर कोई संकट शिव जी कभी आने ही नहीं देंगे। इसलिए sone se pahale एक बार मन ही मन Shri shivaay namastubhyam har har mahadev बोल के आप गहरी नींद में सो जाओ, बिना इस बात की चिंता किए कि भविष्य में क्या होगा। क्योंकि अपने मन के भीतर ये गांठ बांध लो कि भविष्य में जो भी होगा वो शिव कृपा से होगा, बाकी कुछ नहीं होगा।